Bihar में एक बार फिर मानसून सक्रिय हो गया है। लगातार Bihar के कई हिस्सों में झमाझम बारिश देखने को मिल रहा है, जिससे काफ़ी मौसम सुहाना हो चुका है। Bihar के कई हिस्सों में बारिश तो हो ही रही है, लेकिन राजधानी पटना समेत के कई जो सटे इलाके हैं, वहाँ भी झमाझम बारिश देखने को मिल रहा है। ऐसे में मौसम विज्ञान केंद्र की ओर से जारी रिपोर्ट में पटना में सर्वाधिक वर्षा दर्ज की गई है। इसके साथ शनिवार को भी, यानी आज कई जिलों में बारिश के साथ साथ तेज हवा और वज्रपात की संभावना जताई गई है। एक बार फिर Bihar में मानसून सक्रिय होने से बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। गुरुवार से शुक्रवार की सुबह तक राजधानी पटना में मूसलाधार बारिश हुई। मौसम विभाग की रिपोर्ट के मुताबिक इस मानसून में पटना में सर्वाधिक वर्षा रिकॉर्ड किया गया। दो दिनों में कहीं ना कहीं नवासी दशमलव नौ एम एम बारिश हुई है। रिपोर्ट के मुताबिक चौदह जिलों में मध्यम से ज़्यादा और पंद्रह जिलों में हल्की बारिश हुई है। शनिवार को भी राजधानी सहित कई जिलों में वर्षापात का होने का अनुमान लगाया गया है। मौसम विभाग की ओर से जारी पूर्वानुमान के मुताबिक राजधानी पटना समेत पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण, कैमूर, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा में वर्षा की संभावना है। इसका असर आसपास के जिलों में भी देखने को मिलेगा। इन जिलों में येलो Alert जारी किया गया है। येलो Alert का मतलब है कि मौसम सामान्य है, लेकिन इसके ज़्यादा खराब होने की संभावना है, इसलिए लोगों को वेट एंड वॉच की स्थिति में रहना चाहिए। मौसम विभाग ने पटना सहित सात स्थानों पर सामान्य से ज़्यादा बारिश दर्ज की गई है। पटना के फुलवारी शरीफ में एक सौ छः दशमलव दो, ये बख्तियारपुर में सौ दशमलव चार, पुनपुन में अंठानवे दशमलव दो, पटना शहर में नवासी दशमलव नौ, आसपरालपुर में पचहत्तर दशमलव आठ, तो दानापुर में अड़सठ दशमलव चार, तो संपतचक में साठ एम एम बारिश दर्ज की गई है। यानी कि आज की बात करें तो आज भी इन स्थानों पर वर्षा की संभावना जताई गई है। बीते 24 घंटे की जारी रिपोर्ट में उनतीस जिलों में हल्की से मध्यम दर्ज की बारिश हुई है। पश्चिम चंपारण में उनतीस दशमलव एम एक एम एम, पूर्वी चंपारण में इकतालीस दशमलव एक कहीं ना कहीं दर्ज की गई है। ऐसे में हालांकि बारिश के बावजूद अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की गई है। वन दशमलव छः की बढ़ोतरी के साथ पटना में तैंतीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। सीतामढ़ी का पुपरी क्षेत्र सबसे गर्म रहा, यहाँ का अधिकतम तापमान अड़तीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। छपरा, बक्सर, सासाराम, डेहरी और औरंगाबाद में तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है। बाकी अन्य जिलों में तापमान बढ़ रहा है। तो आपको बता दें कि लगातार दो दिन की बारिश के बाद पूरी राजधानी से सटे इलाके जितने भी हैं, यानी कि Bihar के कई हिस्सों में झमाझम बारिश हुई, जिससे मौसम काफ़ी सुहाना हो गया और ऐसे में कहीं ना कहीं जो तापमान है उसमें भी काफ़ी गिरावट देखने को मिला है, जिससे लोगों को काफ़ी राहत मिली है। लेकिन आज बात करें शनिवार की तो आज भी कई हिस्सों में बारिश को लेकर Alert किया गया है, यानी कि लोगों को उससे चेतावनी दी गई है लोगों को कि कहीं ना कहीं जो खुले कहीं ना कहीं खुले में जो काम करते हैं, खासतौर किसान और मछुआरे, और उनके लिए भी जो है चेतावनी जारी की गई है कि खुले में काम ना करें। अगर उस तरह की स्थिति बनती है तो कहीं ना कहीं वज्रपात की चपेट में ना जाए, इसके लिए पहले ही सचेत कर दिया जाता है लोगों से, ताकि सतर्क रहें, सावधान रहें।